Hello and welcome, आप देख रहे हैं bollywood रिपोर्टर और मैं हूं आपके साथ सोनाली। हाजिर हूं bollywood की अप टू डेट खबरों के साथ फिर एक बार। तो चलिए करते हैं आज के शो की शुरुआत और आपको दिखाते हैं bollywood रिपोर्टर की टॉप न्यूज।
शाहरुख खान नाम तो सुना होगा, और अगर नहीं सुना तो लगता है कि आप फिल्मी दुनिया से बिल्कुल भी इत्तेफाक नहीं रखते। हिंदुस्तान का सबसे बड़ा रोमांटिक स्टार, जिसकी शोहरत ना सरहदों की बंदिशें मानती है ना भाषाओं की बेड़ियां पहनती है, जिसका रोमांटिक पोज अब भी दिल धड़काता है, जिसकी हर फिल्म पर करोड़ों चाहने वालों को कुछ कुछ होता है और जिसका स्टारडम 30 साल का हो गया है। 30 साल यानी 3 दशक। कितने ही स्टार्स आते हैं जाते हैं, लेकिन शाहरुख कोई दौर नहीं जो आया और चला गया। शाहरुख नाम है एक ब्रांड का जो बिकता है। पिछले कुछ सालों से किंग खान ने कोई कामयाब फिल्म नहीं दी। लगभग 4 साल से किंग खान की किसी फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर दस्तक नहीं दी है, लेकिन फिर भी हिंदुस्तान के एक बड़े डायरेक्टर ने कहा कि शाहरुख अगर बैक टू बैक 50 फिल्में भी फ्लॉप दे दें तो भी उनके स्टारडम पर रत्ती भर भी फर्क नहीं आएगा। ये सच है, क्योंकि शाहरुख बदलते तेवर के साथ 4 साल बाद स्क्रीन पर आने और छाने को तैयार है। उनकी हर फिल्म का लुक Social Media पर क्रेज बना हुआ है। शाहरुख की हर फिल्म जैसे ब्लॉकबस्टर बनने के लिए बेताब है। फिल्म इंडस्ट्री में अपने 30 साल पूरे होने के मौके पर शाहरुख ने अपनी फिल्म पठान से अपना लुक शेयर करते हुए लिखा है, 30 साल हो गए लेकिन मैं इन्हें गिन नहीं रहा, क्योंकि आपका बेशुमार प्यार, आपकी मुस्कुराहटें अनगिनत है। पठान से ये सिलसिला जारी है। सच ही तो है, शाहरुख एक सिलसिला है जो चलता ही रहेगा। एक ऐसा दिलवाला जिससे प्यार का सबक सीखने वाली 2 पीढ़ियां जवान हो चुकी हैं। 30 साल पहले 25 जून 1992 को शाहरुख खान की पहली फिल्म दीवाना रिलीज हुई थी। यूं तो इस फिल्म में ऋषि कपूर लीड रोल में थे, लेकिन चर्चा सबसे ज्यादा डेब्यू स्टार शाहरुख खान की हुई। पहली फिल्म में ही उन्होंने लोगों को अपनी एक्टिंग का दीवाना बना दिया। इस फिल्म के लिए शाहरुख को best male debut Filmfare award से भी सम्मानित किया गया। बाजीगर और डर जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्मों ने तो मानो बादशाह के करियर को नए पंख दे दिए, जिसके बाद लगातार शाहरुख हर एक फिल्म के साथ कामयाबी की सीढ़ी चढ़ते गए। टीवी से bollywood तक का सफर तय करने वाले शाहरुख का नाम आज इंडस्ट्री के टॉप एक्टर्स में शुमार होता है। शाहरुख खान के वर्क फ्रंट की बात करें तो पठान के अलावा भी कई फिल्मों में नजर आने वाले हैं। SRK Rajkumar Hirani की फिल्म डंकी में लीड रोल निभाते हुए दिखाई देंगे। वहीं सलमान खान की फिल्म टाइगर 3 में भी किंग खान का कैमियो रोल रखा गया है।
ये फिल्म 2023 में ईद के मौके पर रिलीज होगी। इसके अलावा 1 जुलाई को रिलीज होने वाली आर माधवन की film Rocketry the Nambi Effect में भी शाहरुख गेस्ट अपीयरेंस देते हुए नजर आएंगे। फिलहाल इन दिनों शाहरुख खान एटली कुमार की फिल्म जवान की शूटिंग कर रहे हैं। इस फिल्म का टीजर भी सामने आ चुका है, जिसे ऑडियंस ने खूब सराहा है। जवान अगले साल 2 जून को रिलीज होगी। Bureau report, E24।
48 साल की उम्र में भी खूब दिखता है करिश्मा की खूबसूरती का करिश्मा। ना फिल्में है पास, ना रियलिटी शोज में करती हैं काम, फिर भी Karisma Kapoor के पास है दुनिया भर का ऐशो आराम। Karisma Kapoor का नाम bollywood की उन अभिनेत्रियों में लिया जाता है जिन्होंने अपनी बला की खूबसूरती और दमदार अदाकारी के दम पर दर्शकों के दिलों पर राज किया। 90 के दशक की वो सबसे सक्सेसफुल अभिनेत्रियों में से एक रही हैं। 25 जून को Karisma Kapoor का जन्मदिन होता है। करिश्मा अब 48 साल की हो चुकी हैं। वो बात अलग है कि करिश्मा ने अपनी उम्र को धोखा दिया हुआ है। करिश्मा की टोन फिगर और उनके चेहरे को देखकर कोई उनकी सही उम्र का अंदाजा नहीं लगा सकता। करिश्मा के चेहरे पर उनकी बढ़ती उम्र के निशान जरा नहीं दिखते। वैसे Karisma Kapoor सिर्फ अपनी एजलेस ब्यूटी के लिए ही सुर्खियां नहीं बटोरती हैं, बल्कि करिश्मा का लग्जरी लाइफस्टाइल भी लोगों का अटेंशन ग्रैब करता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि सिंगल मॉम Karisma Kapoor करोड़ों की प्रॉपर्टी की मालकिन है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो बेबो की बड़ी बहना लोलो की total net worth 12 million US dollars है, जिसे अगर इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करें तो ये आंकड़ा आता है करीब 87 करोड़ रुपए। जी हाँ, 87 करोड़ की प्रॉपर्टी की मालकिन हैं Karisma Kapoor. हैरानी की बात तो यह है कि करिश्मा लंबे वक्त से फिल्मों में एक्टिव नहीं है। उन्होंने बतौर एक्ट्रेस साल 2012 में रिलीज हुई फिल्म डेंजरस इश्क में काम किया था, जिसके बाद से वो इक्का दुक्का फिल्मों में कैमियो रोल्स में ही दिखी हैं। उनके पास कोई रियलिटी शो भी नहीं है। फिल्म और रियलिटी शोज में कैमियो के जरिए ही करिश्मा लाखों की कमाई कर लेती हैं। Karisma Kapoor की इनकम का सोर्स विज्ञापन और उनका बिजनेस है। करिश्मा कई टॉप ब्रांड्स को एंडोर्स करती हैं, जिनसे उनकी मोटी कमाई होती है। इसके अलावा actress baby clothing brand Baby Oye भी चलाती हैं, जहां नन्हे बच्चों की जरूरत का हर सामान मिलता है। यहां से भी करिश्मा की अच्छी खासी कमाई होती है। मुंबई के खार इलाके में आलीशान अपार्टमेंट में रहने वाली Karisma Kapoor कई लग्जरी गाड़ियों की भी मालकिन है। करिश्मा के पास 1.57 करोड़ की कीमत वाली एक मर्सिडीज बेंज S-क्लास है।
इसके अलावा उनके पास एक लेक्सस LX 470 car है, जिसकी कीमत 35 लाख से 40 लाख के बीच है। करिश्मा के पास एक मर्सिडीज बेंज E-क्लास भी है। उनकी इस गाड़ी की कीमत 65 लाख रुपए से लेकर 70 लाख रुपए के करीब है। Karisma Kapoor की कार कलेक्शन में BMW 7 series भी शामिल है। उनकी कार कलेक्शन की लिस्ट पूरी होती है स्विंग की ऑडी Q7 के साथ। इस लग्जरी गाड़ी की एक्स शोरूम कीमत लगभग 90 लाख रुपए है। बता दें कि पति संजय कपूर से तलाक लेने के बाद से ही Karisma Kapoor बतौर सिंगल मॉम अपने दोनों बच्चों की परवरिश कर रही हैं। करिश्मा के दो बच्चे हैं, बेटी समायरा और बेटा कियान। करिश्मा की बेटी समायरा 17 साल की हो गई है, तो वहीं उनका बेटा कियान 12 साल का है। करिश्मा ने अपने बच्चों की परवरिश के लिए ही फिल्मों से दूरी बना ली थी। Bureau report, E24।
Hey guys, welcome to E24। मैं हूं नवीन सिंह भारद्वाज और हाल ही में हमने फिर से देखा कि ट्रेलर आया था रॉकेट राय का और आर माधवन एक लाइफ बेस्ड एक मूवी बना रहे हैं जिसके वो डायरेक्टर भी हैं, एक्टर भी है, राइटर भी है, प्रोड्यूसर भी हैं and we all are very much excited। बात रहे चाहे रहना है तेरे दिल में की हो या फिर रॉकेट राय की, we have loved Maddie throughout his life and we have R Madhavan in the house। आपका बहुत बहुत स्वागत है E24।
Thank you, नमस्कार। Thank you so very much, very kind.
How are you?
थका हूँ यार, मतलब छेतड़े हो गए मेरे। जनरली मूवी प्रमोशन में एक होता है कि एक डायरेक्टर है, एक प्रोड्यूसर है, एक हीरोइन है, एक बाकी कैरेक्टर्स हैं, तो सब संभाल लेते हैं। लेकिन जितने भी लोग रुके हुए हैं उनका मतलब खातिरदारी करना सिर्फ मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और मैंने पता नहीं, एज एन एक्टर जब भी मैं सुनता था कि कोई जो है फिल्म डायरेक्ट कर रहा है, प्रोड्यूस कर रहा है, लिख भी रहा है, लिरिक्स भी कर रहा है, तो मैं बड़े मतलब <laughs> कहते ना गंदे तरीके से हंसता था कि यार ये पिक्चर की तो लग गई, क्योंकि इतने सारे डिपार्टमेंट्स एक इंसान से कैसे संभाला जा सकता है, क्योंकि हर एक स्पेशलाइज्ड डिपार्टमेंट है। पर इस फिल्म में मेरे पास कोई चारा था ही नहीं, मैं किसी को समझा नहीं पाया, मैं किसी को प्रोड्यूस नहीं कर पाया और मैं डायरेक्ट करने वाला नहीं था। एंड मौके पे मजबूरन मुझे डायरेक्ट करना पड़ा और अब जाके इतने सारे नाम और क्रेडिट्स मेरे नाम के साथ जुड़ गए, तो <laughs> I am very nervous.
पिछले साल हमने देखा था कि आपने इसका थोड़ी सी झलक बाहर की थी। What made you like wait for like so one year? हम पिछले साल भी ये मूवी देख सकते थे, ऐसा कुछ।
नहीं, एक तो ये है कि ये फिल्म थिएटर में ही दिखाना था मुझे, क्योंकि इसमें ऐसी कई चीज़ें हैं जो हमने पहली बार की है, जो किसी भी फिल्म में नहीं किया हो, और उसके लिए बड़े पर्दे में ये देखा जाना बहुत ज़रूरी था। जैसे कि रॉकेट इंजन, आपने बहुत सारी फिल्मों में रॉकेट देखा होगा, रॉकेट सैटेलाइट्स देखे होंगे, स्पेसशिप्स देखे होंगे, पर किसी ने आपको आज तक रॉकेट इंजन नहीं दिखाया होगा। तो ये हमने दिखाया है और इसकी जो आवाज़ है वो इंसान के कानों में पड़ने वाली सबसे लाउड आवाज़ मानी जाती है। तो इसको कैसे हम स्मॉल स्क्रीन में दिखाएं, तो इसीलिए जो कि कोविड का लॉकडाउन आ गया था, हम इस फिल्म को <clears throat> थिएटर में नहीं ले आ पाए। और अब मुझे लगता है कि सबसे लंबे अरसे से रुकी हुई ये फिल्म जो कोविड से बाधित हुई है वो है रॉकेटरी, और अब जुलाई 1 तारीख को रिलीज़ हो रही है।
6 साल की जर्नी रही है, आपने इस फिल्म को बनाने के साथ साथ जिया भी है। How was the journey like during all this 6 years?
ये मेरे ज़िंदगी के सबसे हसीन 6 साल रहे हैं। मैं मानता हूँ कि बहुत सारी तकलीफ़ें और कठिनाई हुई हैं, पर उसको सॉल्व करने में जो मज़ा आया, जिन लोगों से मैं मिल पाया, जो मेरे ख़ानदान से जुड़ गए, जो मेरे भाई मैं मानता था वो मेरे मतलब <clears throat> friend, philosopher, mentor बढ़ गए। ऐसे सब चीज़ों मैंने इस फिल्म में ऑलरेडी बहुत कुछ पाया है यार। और इस 6 सालों में जितने रिश्ते बन गए हैं, जितनी experience मुझे मिली है, I think I am very very lucky.
What interest you more like doing this project, because आपको बहुत कुछ करना था इसमें, like producing, writing and directing and acting everything. Like what interest you more about the Nambi sir के बारे में जब आपने
देखिए, ये सब मैं नहीं करना चाह रहा था। जब मैं नंबी नारायण साहब से मिला और मैं इनकी कहानी सुनी, मैंने रियलाइज़ किया कि नंबी नारायण साहब बहुत ही मतलब हर्ट थे, उनकी आंखों में आंसू आ रहे थे और वो किसी से भी क्या बोलते हैं उसको, करुणा नहीं चाह रहे थे, है ना, वो कि हम उन पे यार और उनके लिए सॉरी फील करें, वो खफा हो जा रहे थे। फिर भी एक अफसोस था उनको कि आज भी अगर उनका नाम आप गूगल में डालो तो इसरो स्पाई केस के साथ उनका नाम जुड़ा हुआ है, जिसके वो बिल्कुल निर्दोष साबित किए गए हैं। बस कोर्ट ने कह दिया कि वो निर्दोष हैं और सारा फोकस उनके स्पाई न होने या न होने पे है। जबकि मैंने उनके अचीवमेंट्स के बारे में सीखी या उसके बारे में रिसर्च किया तो मैं बिल्कुल बौखला गया। नंबी नारायण साहब की अचीवमेंट्स इतने कमाल के हैं कि बाहर के देशों में इनका नाम इतना रोशन है कि वो अदब और आदर से जाने जाते हैं और हम यहाँ उनका नाम तक नहीं जानते। और जो उन्होंने इस देश के लिए किया है और उसकी अहमियत जो है इस देश के लिए आज के दिन वो इतना भयंकर है कि वो इंटेलेक्चुअल कैपिटल जिसे हम कहते हैं कि इस देश में हमें चाहिए, और वैसे उस चीज़ के लिए हमें नंबी नारायण जैसे लोगों को बरकरार और सुरक्षित रखना होगा, उनको एक एग्जाम्पल बनाना होगा ताकि हमारे साइंटिस्ट, इंजीनियर्स और जितने भी टेक्नोलॉजिकल एडवांस लोग हैं वो इंडिया में अपने आप पनपे और हमारे देश को मतलब और आगे बढ़ाए।
What was his reaction? Because normally कहते हैं कि नहीं तुम ये नहीं कर पाओगे, ऐसा बहुत बहुत मैंने जब देखा लाइफ बेस्ड मूवी होती है तो लोग ऐसा बोलते हैं कि no I want him another person to do this. What was his reaction when the trailer came out? Because आपने एक वीडियो डाला था टाइम स्क्वायर पे, आप उनके साथ हैं वहाँ पे, and when he saw the trailer, what was his reaction?
देखिए, हमने ये फिल्म साथ ही बनाया है। मैं चूँकि वो हैं मेरे साथ तो वो कह सकते हैं कि मैंने इंजन के बारे में कुछ गलत लिखा है या कुछ गलत टेक्नोलॉजी बताई है या कोई बात था, क्योंकि ये फिल्म पूरी तरह उनके नरेशन से ही बनी है और कोर्ट वर्डिक्ट्स के साथ ही बनी है। तो कोई फैक्ट्स ऐसी नहीं है इस फिल्म में जो हमने अचानक अपने मन मर्जी सिनेमैटिक लिबर्टी की वजह से किया है। जब इन्होंने पिक्चर देखा तो ये बहुत शांत हो गए, बहुत ही इमोशनल मेरे को लगता था हो गए थे, पर वो कुछ बोल नहीं पाए। कुछ 5 घंटे बाद त्रिवेंद्रम जाकर उन्होंने मुझे फ़ोन किया और कहा, माधवन, मैंने लाइफ में ऐसी कई चीज़ें देखी हैं जो कई लोग नहीं देख पाएंगे, और मैंने ऐसी चीज़ें भी देखी हैं जो किसी को भी देखना नहीं चाहिए। और इतने बाधाओं के बाद और इतने दर्द के बाद मुझे लगा कि मैंने दुनिया देख लिया है। पर अब ये पिक्चर देखने के बाद मुझे लगता है कि बहुत लोगों को ईर्ष्या और जलन होगी। तो मैं पिछले 6 घंटे से ये सोच रहा था कि क्या इस फिल्म में ऐसी कोई बात है जो हमने गलत बताया है, जो हमने खामखा कहा है मेरा नाम रोशन करने के लिए। और उसका जवाब यह है कि बिल्कुल नहीं, जो कुछ भी दिखाया गया वो बिल्कुल सही है। अब मैं ये देखना चाहता हूँ कि लोग इस फिल्म को देखने के बाद कैसे रिएक्ट करेंगे। उस तक जीवित रहने के लिए जो आपने इच्छा पैदा कर दी मेरे मन में, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बिल्कुल सही। We have seen even Shahrukh Khan को भी हमने इसमें देखा। When you approached him, क्या कुछ डिस्कशन हुआ था, अगर हमें बताना चाहें?
देखिए, I am very lucky. Khan साहब खुद कह रहे थे कि वो इस फिल्म का हिस्सा बनना चाहते हैं। हाँ, हमने जब उनके जन्मदिन में उनसे मिला था, उन्होंने कहा कि मैडी, इस फिल्म में मैं एक रोल करना चाहता हूँ, भले ही मैं जो तुम पीछे से पासिंग करा दो। मैंने कहा सर बहुत बहुत धन्यवाद, आप मेरे स्क्रिप्ट को याद रखकर बात कर रहे हैं। कहते हैं नहीं नहीं, मैं बिल्कुल सीरियस हूँ, मैं इस फिल्म में हिस्सा बनना चाहता हूँ। और मुझे लगा कि वो मजाक कर रहे हैं, पर मैंने कहा कि यार पूजा देखो, मेरे पास ऐसा कोई रोल नहीं है जहाँ पे मैं पीछे में शाहरुख खान को पासिंग करा दूँ। एक है रोल, पर मैं यार इसे नहीं, बताओ कितने दिन चाहिए, कब आना है। और इस फिल्म को हिंदी में और इंग्लिश में खान साहब ने मेरे साथ किया है। तो यार इस देश में, इस इंडस्ट्री में बहुत कमाल के लोग होते हैं।
नाम्बी सर के ऊपर उन्होंने किताबें भी अपने लिए लिखी थी। क्या आपने मतलब किताबों से भी रिसर्च निकाला था चीज़ें, या फिर आप लाइक फिजिकल रिसर्च भी किए थे जब इसरो जाके, या फिर सब वैसा कुछ?
जी हाँ, रिसर्च तो 2.5 साल के लिए मैंने की है, पर जब भी मैंने उनकी किताबों को पढ़ा, मैंने उठा के उसको साइड में रख दिया, क्योंकि मुझे लगा कि क्या है, ये आदमी खुद अपने अचीवमेंट्स के बारे में बात नहीं करना चाह रहा, ये आदमी खुद अपने जो इसने हमारे देश के लिए किया है उसके बारे में बात नहीं करना चाह रहा, उसे बेचारे केस के पीछे ही उनकी सुई अटकी पड़ी है।
हाँ।
तो उनकी किताबों से मुझे कोई लेना देना नहीं था।
एंड टॉकिंग अबाउट जब आप क्या आपने वहाँ पे इसरो वगैरह यहाँ सब भी जाके आपने कुछ रिसर्च की थी about the rocket and everything, like basic चीज़ें जो हमें?
हम इसरो गए थे, हाँ, हमने देखा कि PSLV engine कैसा है, कंट्रोल रूम कैसा है, हमने बहुत सारी तस्वीरें भी ली, वहाँ से लोगों से हमने बात भी की। हाँ, पर सबसे बड़े जो हमारे कंसल्टेंट थे वो तो मेरे साथ ही थे, डॉक्टर नंबी नारायण। उन्होंने ये इंजन बनाया है जो आज तक कभी फेल नहीं हुआ। उस इंजन के बारे में भी ये कहानी है, तो मैं किससे पूछूं। और
And things which you get to know जो आपको नहीं पता था एंड लोगों को नहीं पता, अगर आप बताना चाहें नाम्बी नारायण के बारे में।
एक तो ये है कि लोगों को नंबी नारायण के बारे में पता ही नहीं है। जिन लोगों को पता है वो सिर्फ स्पाई केस के बारे में जानते हैं, उनको तो ये भी नहीं पता कि उनको पद्म भूषण क्यों दिया गया। अब उनको पता भी चले कि उनको पद्म भूषण मिला है कि नहीं, वो भी नहीं पता, और अब पद्म भूषण क्यों दिया गया।
और जो वजह से उन्हें पद्म भूषण दिया गया उसका अहमियत क्या है हमारे देश में, और उसके बारे में जानना क्यों इतना ज़रूरी है। वो लोग नहीं जानते कि ये प्रिंसटन के सबसे पहले आईवी लीग स्टूडेंट रहे हैं। लोग नहीं जानते कि रशिया जब यूएसएसआर जब टूट रहा था तो ये कितने धैर्य और साहस के साथ वहाँ जाकर रशियन को घुमाया, फ्रेंच को घुमा के बातों से मोहित किया, धमकाया, डरकाया और सबके सामने आंखों के नीचे से रॉकेट इंजन स्मगल करके इंडिया लाए, जो इंडिया के पास ऐसे भी पहुंचने थे, हमने पैसे दे रखे थे उसके लिए। तो ऐसी सब बातें हैं जो हम जेम्स बॉन्ड से ही उम्मीद करते हैं। हमें थोड़ी पता था कि जेम्स बॉन्ड का बाप हमारे यहाँ ट्रिवेंड्रम में रहता है।
अच्छा, जब उस समय बहुत सारे, अभी इस वक्त बहुत सारे ऐसे दिग्गज लोग हैं जिनके लाइफ बेस पे मूवी और वेब सीरीज़ बन चुके हैं, वेदर it's Homi J Bhabha या फिर विक्रम साराभाई या फिर अबुल कलाम। जब आपने इसके लिए जब मूवी बनाई थी, क्या उन्होंने कुछ ऐसी बातें शेयर की थी जब रॉकेट इंजन बनाने के वक्त में कितनी मुश्किलें उन्होंने झेली through out the from like जो कुछ भी है?
आप बायोपिक की बात करें, मतलब लाइफ जिस मतलब किसी इंसान के लाइफ के बारे में जब हम पिक्चर बनाते हैं उसे बायोपिक कहते हैं ना वो। हाँ बिल्कुल। और इसमें हमने ये भी बताया कि नंबी नारायण साहब और डॉक्टर अब्दुल कलाम साहब के बीच में कैसी दोस्ती थी और क्या रिलेशनशिप था। और एक और इंसिडेंट है, पर ये सब चीज़ों के बारे में मैं अभी बात करूँगा तो फिर आप पिक्चर में क्या देखोगे।
And talking about your look, आपने एक वीडियो भी शेयर किया जिसमें आपने अपने बालों को ग्रे किया था and you put on the weight, तो उस प्रोसेस के बारे में अगर हमें थोड़ा सा बताना चाहें। Also we want to know that कि क्या वो आपने बहुत सारे ऐसे फिल्में की हैं जिसमें वेट लॉस भी किया, वेट गेन भी किया है, तो क्या वो मेंटल टॉस करता है ये चीज़?
देखिए, हमने इस फिल्म में कोई भी बातों को मतलब एकदम ओरिजिनल रखना चाहा हर चीज़ को। तो इस लुक को हासिल, मतलब हमने 29 साल से लेकर 70 साल की उम्र हमने दिखाई है इस पिक्चर में, और इस दौरान हमने कोई प्रोस्थेटिक्स यूज़ नहीं किया, ना ही हमने मूछ दाढ़ी लगाई है चिपका के, या हमने वेट बढ़ाने के लिए पैडिंग की है, या हमने पतला दिखाने के लिए ग्राफिक्स किए है, कुछ नहीं। क्योंकि हम चाहते थे कि हर चीज़ इस फिल्म के बारे में सच्चा हो, लोगों को शक नहीं होना चाहिए कि ये दाढ़ी गलत झूठी दाढ़ी है, इसलिए शायद कहानी में भी कुछ खोट होगी। और ये सब हासिल करने के लिए 2.5 साल रिसर्च किया हमने, और ऐसी चीज़ें की हैं जो पहले किसी भी फिल्म में किसी ने ना किया हो, क्योंकि वज़न जल्दी से बढ़ाना भी था और घटाना भी था। तो ये सब कैसे हासिल किया हमने और इससे हमने क्या सीखा, दांतों की क्या ज़रूरत है, खासियत क्या है, दांत कैसे किसी इंसान को उनकी उसके उम्र से कम दिखा सकता है और ज़्यादा भी दिखा सकता है, उसको कैसे बरकरार रख दिया जा सकता है, बालों का कैसा ख्याल रखना है, इन सब के बारे में हम एक वीडियो बना के रिलीज़ करने वाले हैं। बन चुकी है, बट रॉकेटरी रिलीज़ के बाद हम इसको दिखाएंगे लोगों को, ताकि लोगों को भी इसका फ़ायदा हो। हमने कई बार देखा हो कि शादी से पहले लोग अचानक अपना वज़न कम करना चाहते हैं और उस चक्कर में वज़न तो कम हो जाता है लेकिन चेहरा भी इतना गिर जाता है कि उम्र से ज़्यादा दिखते हैं, या फिर अपने दांतों को ठीक से नहीं रख पाते। तो ये सब चीज़ें सही तरीके से कैसे किया जाए, इसके बारे में जो मैंने जानकारी प्राप्त की है उसके बारे में मैं ज़रूर बात करूँगा।
लास्टली हम आउट ऑफ the rocketry हम आपसे पूछना चाहेंगे, आपने हाल ही में वेदांत के लिए आपने एक पोस्ट शेयर किया था, he won the gold medal, for congratulation for that.
Thank you.
And how, मतलब किस तरह से क्या क्या कुछ रहा आपके मन में, क्या कुछ चल रहा था? Because एक पिता के रूप में आप बहुत ही ज़्यादा खुश थे, इसलिए वो खुशी हमें आपके <laughs> इंस्टा पोस्ट के ज़रिए दिखी थी।
हाँ देखिए, मेरी जिम्मेदारी सिर्फ ताली बजाना है और इंस्टा पोस्ट करना है, बाकी सब उसका जो अचीवमेंट है उसके ज़िम्मेदार वो और मेरी बीवी है। पर हाँ, वो अच्छा कर रहा है, स्विम कर रहा है, डेडिकेटेड है, दिन में 6 घंटे पूल में बिताता है। पर जितना नाम और शौर्य उसको मिला है because of his medal, वो मुझे पता है कि उसके अचीवमेंट से कहीं ज़्यादा उसको मिला है, क्योंकि वो मेरा बेटा है और ये बात वो भी समझता है। अब तो दिल्ली बहुत दूर है, ओलंपिक्स जाना है, कॉमनवेल्थ में जीतना है और उसके हम उम्र के बहुत सारे स्विमर्स हैं जो उससे अच्छे हैं, तो वो भी वो जानता है बेचारा, वो उनको प्रमोट करता रहता है अपने Instagram पर।
राइट।
पर अभी फ़िलहाल तो हम ये रिकग्निशन और ये पॉपुलैरिटी से दूर होकर सिर्फ स्विमिंग में कंसंट्रेट करना चाहते हैं।
चलिए, thank you so much हमारे साथ बने रहने के लिए। एंड हम सबको इंतज़ार है 1 जुलाई का रॉकेटरी का, और हम सब थिएटर में वेट कर रहे हैं देखने के लिए। Thank you so much Madhavan हमारे साथ बने रहने के लिए।
बहुत thank you so much.